नमस्कार, live 24 देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ तानिया अधिकारी। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री ajit pawar ने सोमवार को शिक्षा में मुसलमानों के लिए 5% आरक्षण देने का प्रस्ताव रखा था, जिससे अब उनके सहयोगी दलों में नाराजगी बढ़ती दिख रही है। माना जा रहा है कि इस मुद्दे पर एक और जहां Shiv Sena Shinde गुट चुप है, तो वहीं Bharatiya Janata Party के लिए भी असमंजस भरी स्थिति पैदा हो गई है। पार्टी के नेता और राज्य के डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis ने अभी तक इस मांग पर कुछ कहा नहीं है। दिगर है कि Bharatiya Janata Party धार्मिक आधार पर कोटा के खिलाफ रही है। ऐसे में पार्टी के लिए Junior Pawar के लिए यह मांग किसी असमंजस से कम नहीं है। बता दें कि बीते दिनों Pawar ने बैठक में कहा था कि Abdul Sattar और एक अन्य मंत्री Hasan Mushrif की राय थी कि मुसलमानों को आरक्षण मिले और चूंकि यह तीन दलों की सरकार है, इसलिए मैंने उनसे कहा कि मैं इस मुद्दे को मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis के सामने रखूंगा और आगे का रास्ता तलाशने की कोशिश करेंगे। वहीं राजनीतिक जानकारों की माने तो ajit pawar गुट इस बात से बखूबी वाकिफ है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए Bharatiya Janata Party Shinde गुट के अलावा Junior Pawar भी निर्भर है। ऐसे में Pawar अपने वोट बैंक को संभालने के लिए ऐसी मांग रख सकते हैं, क्योंकि इस बात से पूरी तरह से परिचित है कि मराठा वोट कई पार्टियों में बटेगा और ऐसे में वह मुसलमानों की ओर अपना रुख कर रहे हैं। अब समझते हैं कि इसका चुनाव पर कितना असर पड़ेगा। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से अलग हुए गुट के प्रमुख ajit pawar और उनका समूह 1 जुलाई को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis की शिवसेना Bharatiya Janata Party सरकार में शामिल हो गया था। हालांकि अभी तक सत्तारूढ़ गठबंधन में अन्य दो सहयोगियों की ओर से कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई है, खासकर कि जब से फडणवीस धर्म आधारित कोटा नहीं बढ़ाने के बारे में मुखर रहे हैं, जो ओबीसी और मराठा आरक्षण को खा सकते हैं। सूत्रों की माने तो इस मुद्दे का असर अगले लोकसभा और विधानसभा चुनावों पर पड़ सकता है। एनसीपी एसपी की नजर मुस्लिम वोटों पर है, जो कि राज्य के कई निर्वाचन क्षेत्रों में एक महत्वपूर्ण कारक साबित हो सकती है। ajit pawar ने हाल ही में आश्वासन दिया था और दोहराया था कि वह बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेशों के अनुसार निर्णय को लागू करने के लिए जल्द ही सीएम और डिप्टी सीएम के साथ मुस्लिम कोटा मुद्दा उठाएंगे और आर्थिक रूप से पिछड़े मुसलमानों के लिए एक विशेष पैकेज पर भी विचार करेंगे। शिक्षा में मुस्लिम कोटा का विचार 2024 में पूर्व कांग्रेस एनसीपी सरकार द्वारा दिया गया था और यह पूर्ववर्ती महाविकास अघाड़ी सरकार के वादों से भी शामिल है, जिसमें जून 2022 में गिरने से पहले ajit pawar deputy CM थे।